अलो फ्रेंड्स वेलकम टू मैं चानल सो कैसे वह आप सब होप आप सब बहुत अच्छे होगे सेफ होगे घर पे होगे जो आज हम discourage की बात करने वाले हैं वह वेकिशी नाशनल कमशन फ़र वोमेंस के अंडर में आती है ठीक है तो यहाँ पर वेकिशी है तीन वेकिशी है counselor के लिए वो भी सिर्फ women's के लिए ठीक है women counselor के लिए vacancy है और जो vacancy है वो contract basis पर है so जो initially क्या होगा कि वो आपको एक दो साल के लिए contract basis पर रखेंगे उसके बाद अगर आपके behavior को देखके और आपकी counseling की जो भी जो आप जिस तरीके से behavior करते हो और आप कितने अच्छे अपनी job में हो जाते हो बहतर हो जाते हो तो उसके उसको देखते हुए वो आपकी जो job है उसको extend भी कर सकते हैं ठीक है so एक से दो साल तक के लिए आपकी यह contract based job है जो भी eligible candidates है उन्हें अपना जो अपने जो applications है और qualifications की copies है वो self attest करके इस particular website sorry email address पर send करना है और यहां पर दो email address दे रखे आप किसी पर भी send कर सकते हो पांच जून से जुलाई से पहले sorry पांच जुलाई से पहले आपको submit करना है अपना application form self attest करके साथ में आपको education qualifications और experience जो भी आपके पास है वो भी आप को देना है और आप इस particular address पर जो यहां पर address दे रखा है कि national commission for women's plot number 21 जसुला institutional area new Delhi यहां पर आप उसको speed post भी कर सकते हो ठीक है या फिर आप email के through भी दे सकते हो ठीक है सो जो eligibility criteria देख लेते हैं तो counselor की post है और आपको education qualifications जो चाहिए वो चाहिए email psychology साथ में आपके पास 3 साल का women related issues को handle करने का experience होना चीए ठीक है और यह एक tele counseling है like आपको call के through counseling करने होगे ठीक है जो आपको pay scale है जो आपको salary दी जाएगी वो है 40,000 तो salary भी अच्छी है ठीक है और एक experience के तोर पे और बहुत अच्छी जॉब है क्योंकि counselor की जॉब में basically क्या हो कि जितना ज्यादा आपको experience होगा उतना ज्यादा आप elaborate कर पाऊगे अपने field को explore कर पाऊगे अपनी knowledge को और ज्यादा बढ़ा पाऊगे ठीक है so objective क्या है income means आपको क्या-क्या monitor करना होगा आपक commission like up को moments related जो भी issues होंगे उनको call पे sort out करना होगा advice करना होगा इस तरीकेगा so 24-7 help line number जारी किया हुआ है जो भी इसमें है means आपको 24-7 ये job है लेकिन 3 shifts में means आपको या तो जैसे morning shift, evening shift या night shift में किसी एक shift में आपको दे दिया जाएगा तो उस shift में आपको काम करना होगा ठीक है that's it और जो भी चीजें हैं यहां पर वो मैंने आपको clear कर दी है और note में तो ऐसा कुछ खास नहीं है बस यह है कि यह women's related job है तो women's के लिए vacancy है तीन vacancies है counselor के लिए ठीक है that's it अगर आपको कोई भी और doubt है तो आप मुझसे comment section में पूच सकते हो ठीक है that's it thank you so much